हेलो फ्रेंड्स आपका स्वागत है हमारे ओनलाइन एस्टोलोजर चैनल में वार की तरह आज फिर आपके लिए आए हैं हम एक नई वीडियो लेकर सुबह उटकर ये काम भूल कर भी नहीं करें दिन भरा परिशान रहेंगे दिन की शुरुवात अच्छी हो तो पूरा दिन अच्छा रहता है और आप ये कभी नहीं चाहेंगे कि आपका दिन उलजन और परिशानियों में वीदे लेकिन आपने महसूस किया होगा कि कभी कभी अनुसार सुबह उटकर कभी भी आईने में अपनी सूरत आप नहीं देखें इससे पूरे दिन नकरात्मक उर्जा का प्रभाव आपके उपर बना रहता है सुबह नेन खुलते ही किसे व्यक्ति का चहरा भी देखने से बशना ही चाहिए इसका कारण ये है कि हर व्यक्ति मे एक उर्जा का संचार होता है वो जब नीन खुलती हो तो आपका शरीर इस्थिल होता है और आप दूसरों के उर्जा में प्रभाव में जल्दी आ जाते हैं अगर कोई नाकरात्मक उर्जा के प्रभाव में है तो आप भी उसके प्रभाव में आ जाते हैं इसले सबसे पहल अपने इश्ट और दिवता के ध्यान करें और उनकी दर्शन करें अगर ऐसा संभव नहीं हो तो अपनी हथेली देखकर भगवान का ध्यान करें ऐससे आत्म बल बढ़ेगा और सकारात्म कुर्जा का संचार होगा एक बातों और ध्यान रखने की जरूरत है कि सुबह के समय भ वानर कुल से मैं हूँ और कोई सुबह-सबह मेरा नाम लेता है तो उसे अस दिन पर भोजन नहीं मिलता प्राथन लई जो नाम हमारा ते दिन फाहीन मिलेसा citizen मतलब यह नहीं कि आप हनुमान जी का नाम नहीं लें, हनुमान जी का खूब नाम लें, लेकिन वानर शब्द का इस्तेमाल ना करें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, और अच्छी लगी हो तो शेयर कीजिए, धन्यवाद